नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर टेन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के इस सेशन में कक्षा 10 के विद्यार्थी संस्कृत का पाठ पढ़ेंगे, संस्कृत विषय पढ़ेंगे और इसमें जो टॉपिक आज कवर होगा वो है सौहार्दम प्रकृतेः शोभा। और ये पाठ पढ़ाने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में आमंत्रित विशेषज्ञ का आप सभी से परिचय करा देते हैं। आप हैं केसी त्रिपाठी सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
और आप भाषा शिक्षा विभाग दिल्ली में NCERT से सेवानिवृत्त प्रोफेसर रहे हैं और आप पढ़ाएंगे सौहार्दम प्रकृतेः शोभा के सभी आयामों को। और आप जानते हैं ये इंटरैक्टिव लाइव सेशन है, तो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए और लगातार हमारे इस कार्यक्रम में बने रहिए। और अगर इस विषय के इर्द गिर्द आपके मन में कुछ प्रश्न उठते हैं तो आप हमें लिख सकते हैं। इसके लिए आप मोबाइल नंबर नोट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है double eight double zero double four zero double five nine और ईमेल एड्रेस के ज़रिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। ईमेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से जुड़े रहिए और पढ़िए आज का पाठ, आनंद आएगा संस्कृत का सौहार्दम प्रकृतेः शोभा। जी सर,
आगे बढ़ाइए। धन्यवाद त्रिपाठी जी। आ, प्यारे बच्चों, ये जो पाठ का शीर्षक है सौहार्दम प्रकृते शोभा। प्रकृते है शोभा किमस्ति? सौहार्दम। प्रकृति की शोभा सौहार्द है, मिलजुल कर रहना है, एक दूसरे के साथ तालमेल में बिठा करके रहना है, ये प्रकृति की शोभा है। जब प्रकृति की शोभा है तो मानव भी प्रकृति के ही अंतर्गत आते हैं। तो जहाँ मिलजुल कर रहा जाता है, सौहार्दपूर्वक रहा जाता है, वही स्थान, वही गांव, वही शहर, वही घर, वही विद्यालय, वही देश सुशोभित होता है। जहाँ हमेशा कलह होता रहता है वहाँ केवल कष्ट के अलावा और कुछ नहीं होता है। तो प्रकृति से हमको सीखना है। प्रकृति स्वयं कहती है कि मेरी शोभा सौहार्द से है, आपस में मिलजुल कर रहने से है। इसके माध्यम से आ, ये सिखाया जाता है कि हम मिलजुल कर रहेंगे तो हमारी शोभा बढ़ेगी। वनस्य दृश्यम समीपे। हाँ, पाठ आरंभ करने से पहले मैं आप सबको एक संदेश देना चाहते हूँ कि संस्कृत ये भाषा है और भाषा के चार कौशल हैं, जिसमें पहला है पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना। जब आप पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, तो भाषा अपना अर्थ आपको बोधित करा देगी। यदि आप तीन बार पाठ को पढ़ लेंगे तो कम से कम साठ, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी परसेंट तक का भाव आप अपने आप समझ जाएंगे। इसलिए प्यारे बच्चों, पाठ को ठीक से पढ़ो। वनस्य दृश्यम समीपे एव एका नदी बहति। वन का दृश्य है, समीपे एव पास में ही एका नदी बहति, एक नदी बहती है। एकः सिंहः सुखेन विश्राम्यति, एक सिंह सुखपूर्वक विश्राम कर रहा होता है। तदैव एकः वानरः आगत्य तस्य पुच्छं धुनाति। तदैव उसी समय <laughs> एकः वानरः आगत्य, एक बंदर, वानर बंदर आगत्य आकर के तस्य पुच्छम धुनाति, उसकी पूंछ को पकड़ के हिला देता है। धुनाति माने हिलाता है। अब वानर है, उसका स्वभाव है, वो मनोरंजन करने के मूड में है। जैसे बच्चे हैं, कुछ न कुछ उछल कूद करते हैं, वानर भी वैसे करते हैं। तो <clears throat> तदैव एकः वानरः आगत्य, उसी समय एक वानर आग आगत्य, मैं व्याकरण में तो आ उपसर्ग पूर्वक गम धातु ल्यप प्रत्यय, आगत्य यानी उपसर्ग लगने से गम धातु या जिसी भी धातु से करके अर्थ में प्रयोग किया जाता है तो वहाँ लेप प्रत्यय होता है। एकः वानरः आगत्य, एक वानर आकर तस्य पुच्छम धुनाति, उसके पूंछ को हिलाता है। क्रुद्धा सिंह, जाहिर है सिंह वनराज है, उसे क्रोध आता है, तो क्रुद्धा सिंह, क्रोधित सिंह, तम प्रहर्तुम इच्छति, तम उस वानर को प्रहर्तुम इच्छति, मारना चाहता है। प्रहर्तुम, प्रहार हिंदी का शब्द है, प्रहर्तुम तुमुन प्रत्यय, तो मारना चाहता है। परम लेकिन वानरस्तु, वानर तो कूर्दित्वा उछलकर वृक्षमारूढ़, पेड़ पर चढ़ गया। वानर सिंह की पूंछ को हिलाता है, सिंह को क्रोध आता है, सिंह उसे मारना चाहता है और वानर उसी समय उछलकर पेड़ पे चढ़ जाता है। तदैव अन्यस्मात् वृक्षात् अपरः वानरः सिंहस्य कर्णमाकृष्य पुनः वृक्षोपरि <laughs> आरोहति। बहुत आनंददायक है, देखिए क्या बंदर लोग कर रहे हैं। तदैव उसी समय अन्यस्मात् वृक्षात्, दूसरे वृक्ष से अन्य अन्य माने दूसरा तो पंचमी लगेगी। अन्यस्मात् वृक्षात् दूसरे वृक्ष से अपरः वानरः, दूसरा बंदर सिंहस्य कर्णमाकृष्य, सिंह के कान को खींच करके पुनः वृक्षों पर आरोहति, फिर से पेड़ पर चढ़ जाता है। एक बंदर ने उसकी पूंछ हिलाई, शेर को गुस्सा आया, दूसरा है उसका कान खींच दिया पकड़ कर और पेड़ पे चढ़ जाता है। एवमेव वानराः, एवमेव इसी तरह वानराः वानर बारंबारम सिंहम तुदंती, बार बार शेर को, ये शब्द नया है आपके लिए, तुदंती परेशान करते हैं। तुदंती का मतलब परेशान करते, पीड़यंती। क्रुद्धा सिंह इतस्ततः धावति, क्रोधित, क्रुद्धा क्रोधित, सिंह शेर, इतस्ततः इधर उधर, धावति माने दौड़ता है, गर्जति गरजता है, परम किमपि कर्तुम असमर्थः एव तिष्ठति, कुछ भी करने में असमर्थ ही रहता है। वानराः हसंति, बंदर हसंति हंसते हैं। वृक्षोपरि से विविधाः पक्षिणः अपि सिंहस्य एतादृशीं दशां दृष्ट्वा हर्षमिश्रितं कलरवं कुर्वन्ति। वापस लाओ, क्यों आगे लगना? हाँ, वृक्षोपरि विविधाः पक्षिणः, बंदर हंसते हैं और पेड़ पर बहुत से पक्षी भी सिंहस्य एतादृशीं दशां दृष्ट्वा, सिंह की ऐसी दशा को देख करके हर्ष मिश्रितम कलरवम कुर्वन्ति, हर्ष मिश्रित हंसी से मिला जुला कलरव करते हैं, मतलब एक तरह से हंसते हैं। तो हंसें क्या, हम लोग जैसे तो नहीं हंसेंगे, हा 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 हा, वो तो कलरव ही करेंगे, कोई चीव चीव करेगा, कोई म्यू म्यू, जैसे भी चिड़िया बोलती हैं कलरव करते। आगे सिंह क्रोधेन गर्जन, सिंह को अब बहुत गुस्सा आया। क्रोधेन गर्जन, क्रोध से गर्जन, शत्रु प्रत्यय गरजता हुआ, दहाड़ता हुआ, क्रोध से दहाड़ता हुआ। भो अहम वन राजा, मैं जंगल का राजा हूं। किम भयम न जायते, क्या तुम्हें डर नहीं लगता? किमर्थम मामेव तुदंति सर्वे मिलित्वा, सर्वे माने तुम सब, मिलित्वा मिलकर, माम एव मुझे ही तुदंति माने पीड़ित करते हो, मुझे ही तुम सब मिलकर क्यों पीड़ित कर रहे हो? एका वानरा।
यतः त्वं वनराजः भवितुम तु सर्वथा अयोग्यः। यतः माने क्योंकि त्वं तुम वनराजः भवितुम, वनराज होने के सर्वथा अयोग्य हो, जंगल का राजा बनने के योग्य नहीं हो तुम। राजा तो रक्षकः भवति, राजा तो रक्षकः भवति, राजा तो रक्षक होता है, परम भवान तो भक्षकः, आप तो भक्षक हैं। अपि च स्वरक्षायामपि समर्था नास्ति, अपि च और स्वरक्षायाम अपनी रक्षा में भी समर्था नास्ति, समर्थ नहीं हो। तर्हि कथम अस्मान् रक्षिष्यसि, कथम अस्मान् रक्षिष्यसि, तो हमारी रक्षा कैसे करोगे? अन्य वानरः किम न श्रुता त्वयं पंचतंत्रोक्ति, क्या तुमने नहीं सुना पंचतंत्र का यह कथन? क्या? यो न रक्षति वित्रस्तान पीड्यमाना परैः सदा जंतून पार्थिव रूपेण सकृतांतो न संशयः। ध्यान से दो बार पढ़ो इसे, तब पकड़ में आएगा। यो न रक्षति वित्रस्तान पीड्यमाना परैः सदा, परैः दूसरों के द्वारा, सदा हमेशा, पीड्यमाना पीड़ित किए जाते हुए, यो वित्रस्तान माने डरे हुए लोगों को, यो न रक्षति जो रक्षा नहीं करता, अर्थात जो दूसरे के द्वारा पीड़ित किए जाने पर डरे हुओं की रक्षा नहीं करता। यो न रक्षति वित्रस्तान जंतून प्राणियों की, हमेशा दूसरों के द्वारा पीड़ित किए जाते हुए डरे हुए प्राणियों की जो रक्षा नहीं करता है, पार्थिव रूपेण सह कृतांतो न संशय, राजा के रूप में तो पूरा वो यमराज ही है। जब रक्षा ही नहीं करते तो आपको राजा बनने का क्या मतलब है? एक बार और कहता हूं, परई ही दूसरों के द्वारा सदा पीड्यमाना हमेशा पीड़ित किए जाते हुए, वित्रस्तान डरे हुए जंतुन जंतुओं की, प्राणियों की, जंगल जीवों की जो रक्षा नहीं करता है, पार्थिव रूपेण राजा के रूप में जो रक्षा नहीं करता है वो है क्या? सह कृतांतः। कृतांतः माने यमराज, वो यमराज ही है। जिसको रक्षा करना चाहिए वो रक्षा नहीं कर पा रहा तो क्या है? और है राजा तो कृतांत यमराज है, इसमें कोई संशय नहीं है। काका, इस बीच कौवा बोलता है, आम सत्यम कथितम त्वया, आम माने हाँ, त्वया सत्यम कथितम, तुमने सही कहा। अगर इसको हम दूसरे रूप में करें, मया सत्यम कथितम, मैंने सही कहा।
कृष्णेन सत्यम कथितम, कृष्ण ने सत्य कहा, अर्जुनेन सत्यम कथितम। तो जैसे अगर अपने लिए, अपने लिए या किसी के लिए, तो तृतीया लगा सत, सत्यम कथितम केन मया त्वया कृष्णेन राधया, या सत्यम कथितम त होने की वजह, त प्रत्यय होने से कथितम, इसे तृतीया लगी। तो त्वया सत्यम कथितम, तुमने सही कहा। क्या? वस्तुतः वनराजः भवितुम तु अहमेव योग्य। कौआ कहता है वस्तुतः वस्तुतः वनराजः भवितुम, जंगल का राजा होने के तो अहमेव योग्य, मैं ही योग्य हूँ, ये शेर नहीं है। पिकः उपहसन, अब कोयल उपहास करता हुआ, कथम त्वं योग्यः वनराजः भवितुम, त्वं योग्यः वनराजः भवितुम कथम, तुम योग्य वनराज बनने में कैसे? त्वं योग्यः वनराजः भवितुम कथम, तुम जंगल का राजा बनने, वो योग्य राजा बनने कैसे? यत्र तत्र, जहां तहां, का का इति कर्कश ध्वनिना, का का, ये ऐसी कर्कश ध्वनि से वातावरणम आकुली करोसि, पूरे वातावरण को आकुल कर देते हो, या का का का, वातावरण ही खराब कर देते हो। न रूपम, न तो तुम्हारा कोई रूप है, न ध्वनि, न कोई मीठी ध्वनि है। कृष्ण वर्ण, काले रंग के हो, कलूटे हो। मेध्या मेध्य भक्षकम, मेध्य और अमेध्य यानी भक्षाभक्ष खाने वाले तुम। कथम वनराजा मन्यामहे वयम, हम तुमको वनराज कैसे मानते हैं? काका, अरे अरे, किम जल्पसी, क्या जल्प कर रहे हो, क्या बोल रहे हो? यदि हम कृष्ण वर्ण तर्हि त्वं किम गौरांगः, यदि मैं काले रंग का हूं तो क्या तुम गौरांग हो? कोयल को कहता है। अपिच विस्मर्यते, भूल रहे हो कि यत् मम सत्यप्रियता तु जनानां कृते उदाहरण स्वरूप, मेरी <laughs> सत्यप्रियता, ध्यान से बच्चों, अपिच विस्मर्यते, क्या भूल रहे हो कि मेरी सत्यप्रियता तु जनानां कृते उदाहरण स्वरूप, मेरी सत्यप्रियता तो लोगों के लिए उदाहरण स्वरूप है। यानी कौवा कह रहा है कि मैं इतना सत्यप्रिय हूं कि लोग मेरे नाम का उदाहरण देते हैं। कैसे? अनृतम वदसि चेत काकः दर्शेत, अनृतम वदसि चेत, झूठ बोलते हो तो कौवा काट लेगा, झूठ बोले कौवा काटे। तो लोक में है कि मैं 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 मतलब मैं मैं बहुत सत्य हूँ, मैं सही हूँ, इसलिए जो झूठ बोलता है उसे मैं काट लेता हूँ। ऐसा जनता में, यानी मेरी सत्यप्रियता संसार में प्रसिद्ध है।
इति प्रकारेण अस्माकं परिश्रमः ऐक्यं च विश्व प्रसिद्धम। अस्माकं परिश्रमः, हमारा परिश्रम, ऐक्यम माने एकता तो पूरे संसार में प्रसिद्ध है। अपि च काकचेष्टा विद्यार्थी एवं आदर्श छात्र मन्यते। और भी एक ऐसा विद्यार्थी जो काक चेष्टा है, कौवे जैसी चेष्टा वाला है, वही आदर्श छात्र माना जाता है। तो राजा होने के तो मैं ही योग्य हूँ। मुझे लगता है इसको मैं दोबारा बोल दूँ बच्चों, इसमें बहुत चीज़ भरी है। अरे अरे किम जलपसी, क्यों फालतू बोल रहे हो? जलपसी माने व्यर्थ में बोल रहे हो। यदि हम कृष्ण वर्ण, यदि मैं काले वर्ण का हूँ, तर्हि त्वं किम गौरांग, तुम क्या गोरे रंग के हो? अभी जब स्मृते किम, और फिर तुम भूल रहे हो। मम सत्यप्रियता तो जनानाम कृते उदाहरण स्वरूप, मेरी सत्यप्रियता तो लोगों के समक्ष उदाहरण स्वरूप है। अनतम बदश्चेत काका दसेत, झूठ बोले तो कौआ काटे, यानी कौआ सबसे सत्यवादी है। इति प्रकार इस तरह से अस्माकं परिश्रमः, हमारा परिश्रम, ऐक्यम चा और एकता विश्व प्रसिद्धम, संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है। अपि च काकचेष्टा विद्यार्थी, और कौवे की चेष्टा वाला विद्यार्थी ही आदर्श छात्र माना जाता है। यदि आप लोगों ने सुना हो, काकचेष्ट बकध्यानम शुनो निद्रा तथैव च अल्पाहारः गृहत्यागः विद्यार्थी पंच लक्षण में एक अच्छे विद्यार्थी के पांच लक्षण बताए। क्या? कुछ लोग पहले काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निद्रा तथैव च, तो ये थोड़ा ठीक नहीं लगा तो इसको परिवर्तन किया गया। तो काक चेष्टा एक ऐसा विद्यार्थी जो कौवे की समान चेष्टा वाला है, बकत ध्यान, बकुले के समान ध्यान रखने वाला है, सुनो निद्रा, कुत्ते के समान जिसकी निद्रा यानी झट से उठ जाता है, और अल्पाहार, जो बहुत ज़्यादा भोजन नहीं करता, अल्पाहार करता है, गृह त्याग, घर के प्रति जो बहुत आसक्ति नहीं रखता, यही विद्यार्थी के पांच लक्षण हैं। तो काक चेष्टा विद्यार्थी, कौवे के समान चेष्टा करने वाला विद्यार्थी ही क्या है, आदर्श छात्र माना जाता है। पिका, कोयल कहता है अलम अलम अति कथनेन, अलम अलम बस करो बस करो, ये अति ज़्यादा अपनी बड़ाई करने, अपनी बड़ाई करना बंद करो। किम विस्मृते, किम विस्मृते, क्या भूल रहे हो? यत काकः कृष्णः पिकः कृष्णः, काकः कौवा कैसा है, कृष्णः माने काला है, पिकः कृष्णः, पिक भी कोयल भी काली है। को भेदा पिक काकयो, पिक यानी कोयल और कौवा में क्या भेद है? बसंत समय प्राप्ते, बसंत के समय आने पर काकः काकः पिकः पिकः, कौवा कौवा होता है और कोयल कोयल होती। कैसे? जब वो बोलते हैं, क्योंकि कोयल तो बसंत में ही बोलती, बाकी समय नहीं बोलती, तो उसी से कौवा और कोयल का भेद पता लग जाता है। तभी पता लग रहा है तुम केवल कहाँ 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 करते हो, और कोयल तो कितना मीठा बोलते है। का कहा रे परभृत, अरे परभृत, यदि अहम तव संततिम न पालयामि, यदि माने यदि अहम तव संततिम न पालयामि, तुम्हारी संतान को न पालन करूं, तरी कुत्र स्युः पिकाः, तो कोयल कहाँ होंगे? बच्चों, ये जो कोयल है बहुत चतुर होती है, अपने अंडों को कौवे के घोंसले में रख देती है और कौवा जान नहीं पाता है, तो उसके अंडों का पालन पोषण कौवा ही करता है। ऐसा लोक प्रसिद्धि हमने देखा तो नहीं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि कोयल चतुराई बस अपने अंडों को कौवे के घोंसले में रख देती है, कौवा उसका पालन पोषण करता है। उसी को ये कौवा बोल रहा है। क्या बोल रहा है? यदि हम तव संततिम न पालयामि, यदि मैं तुम्हारे संतान का पालन न करूं, तर्हि कुत्र स्युः पिकाः, तब कोयल होंगे कैसे? क्योंकि तुम तो पालते नहीं हो मेरे पालन, इसलिए मैं बड़ा हूँ। अतः अहमेव करुणा परः पक्षी सम्राट काकः, इसलिए मैं ही करुणा पर यानी दयावान, करुणा पर करुणा करुणा मैं पक्षी सम्राट पक्षियों का राजा कौवा हूँ। मैं ही करुणा मैं पक्षी सम्राट <clears throat> पक्षियों का सम्राट हूँ। गजा है इसी बीच हाथी आता है। समीपतः एव आगच्छन, पा, पास से आते हुए, अरे अरे, हाथी को अजीब लग रहा है, एक कौवा कह रहा है कि मैं राजा हूँ, मुझे राजा मानो। अरे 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 अरे, सर्वं संभाषणं शृण्वन्नेवाहम अत्रागच्छम। सर्वं संभाषणम, सारी बातचीत को शृण्वन एव, सुनते हुए ही अहम मैं अत्र आगच्छम, मैं यहाँ आया। अहम विशालकाय, हाथी अपने बारे में बोलता है। फिर से बोल दूं, समीपतः एव आगच्छन, पास से आते हुए, अरे अरे क्या बक रहे हो। सर्वं संभाषणं शृण्वन, सारी बातचीत को शृण्वन माने सुनते हुए ही मैं यहाँ आया। और अपने बारे में बोलता, अहम बलशाली विशालकाय पराक्रमी च, मैं विशालकाय बड़ी शरीर वाला, बलशाली और पराक्रमी हूँ। सिंहः वा स्यात् अथवा अन्य कोपि वन्य पशून् तो तुदंतम जंतुमहं सशुंडेन पोथयित्वा मारयिष्यामि। भले ही सिंह हो अथवा कोई और वन्य पशु, अगर कोई पशु को परेशान करता है तो उसे मैं अपनी शुंडेन शूण से पोथयित्वा उठा करके पटक करके मारयिष्यामि, मार दूंगा। किमन्यः कोप्यस्ति एतादृशः पराक्रमी, किम क्या अन्य माने दूसरा, कोपि कोई है इस तरह का पराक्रमी कोई दूसरा है क्या? अतः अहमेव योग्यः वनराज पदाय, इसलिए मैं ही वनराज जंगल का राजा बनने के योग्य हूँ। वानरः अरे अरे एवं वा, अरे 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 अरे, क्या करते हैं?
वो बंदर आते हैं, शीघ्रमेव गजस्यापि पुच्छम विधूय वृक्षोपरि आरोहति, हाथी के पूंछ को भी हिला करके और पेड़ पे चढ़ जाते हैं। हाथी क्या करता है? गजः तम वृक्षमेव, उस वृक्ष को सुसुंडेन आलोडयितुम इच्छति, अपने सूंड से हिलाने की कोशिश करता है, लेकिन बंदर वानरस्तु कूर्दित्वा अन्यम वृक्षम आरोहति, वानर कूद कर दूसरे वृक्ष में चला जाता है। एवं गजम वृक्षात् वृक्षम प्रतिधावंतम, इस प्रकार हाथी को एक वृक्ष से दूसरे वृक्ष की तरफ दौड़ते हुए देखकर सिंह अपि हसति वदति च, सिंह भी हंसता है और बोलता है। क्या बोलता है? भोगज मामपि एव एवातुदन एते वानरः, मुझे भी इन वानरों ने ऐसे ही परेशान किया था, परेशान किया था। वानरः एतस्मादेव तो कथयामि यत् अहमेव योग्यः वनराज पदाय। एतस्मादेव, इसीलिए तो कहता हूँ कि मैं ही जंगल के राजा के पद के लिए मैं ही योग्य हूँ। येन विशालकायम पराक्रमिणम भयंकरम चाप सिंहम गजम वा पराजितुम समर्था, जिससे विशालकाय, पराक्रमी, भयंकर शेर और हाथी को भी हम पराजित करने में समर्थ हैं। अस्माकम जाति, हमारी जाति तो सबको पराजित करने में समर्थ है। अतः वन्य जंतु नाम रक्षायै वयमेव क्षमाः, इसलिए जंगल के प्राणियों की रक्षा के लिए हम ही समर्थ हैं। बच्चों, ये पाठ अभी और है, मेरे समझ से समय की सीमा हो चुकी है, तो मैं इस पाठ को यहीं रोकता हूँ।
बिल्कुल।
अगले चरण में इस पाठ को फिर लेंगे।
जी, तो आपने सौहार्दे, सौहार्दम प्रकृते शोभा इस पाठ को पढ़ा। और सर एक प्रश्न चलते चलते मैं पूछना चाहूँगा कि संस्कृत क्योंकि एक भाषा है, तो संक्षिप्त में बताएँ, भाषा को, इस संस्कृत भाषा को पढ़ने के समय बच्चों को क्या ध्यान में रखना चाहिए कि क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत जटिल, जटिल भाषा लगती है।
<laughs> देखिए प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया प्रश्न किया त्रिपाठी जी ने।
जी।
ये भाषा बहुत ही सरल है। दुरूह का कौन, देखिए सरल और कठिन का एक ही भेद है, जिसे हम जानते हैं वो सरल है, और जिसे हम नहीं जानते हैं वो हमारे लिए कठिन है।
वो सरल है, वो कठिन है। बिल्कुल।
संस्कृत का भी यही हाल है। यदि आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करो इसे तो आप बढ़िया से बढ़िया संस्कृत का ज्ञान प्राप्त कर सकते
जी। अभ्या-, अभ्यास कर पाएंगे। जी, तो इसके साथ ही हम चाहेंगे, अ, अनुमति आपसे, आप सभी से इस सत्र को समाप्त करने के लिए। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय निकाला और हमारे दर्शकों को, हमारे छात्रों को इस पाठ को पढ़ाया और अगले चरण में इसको पूरा करेंगे। और आपको बता दें कि आप अगला जो सेशन होने जा रहा है वो है क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए मैथ्स का सब्जेक्ट होगा और यूक्लिड्स ज्योमेट्री इसमें आप पढ़ेंगे। तो आप कहीं जाएँ ना, बने रहें लगातार ये विद्या के साथ। चलते चलते एक ज-, जानकारी पाठ्यपुस्तकों के संबंध में आपको दे दें।
जो एकेडमिक सेशन चल रहा है 2023 और 24 का, इसमें पाठ्य पुस्तकें अगर आप तक आप तक नहीं पहुंची हैं तो इन्हें प्राप्त करने के विकल्प उपलब्ध हैं। इसके लिए आप NCERT के सेल्स काउंटर पर विजिट कर सकते हैं जो दिल्ली, न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु और कोलकाता, गुवाहाटी में उपलब्ध हैं। ये सेल्स काउंटर सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच उपलब्ध रहते हैं सप्ताह के सातों दिन, और घर बैठे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इसके लिए आप लॉग ऑन करिए हमारी website N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N और पी डी एफ वर्जन डाउनलोड करने के लिए लॉग ऑन कीजिए हमारी वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस NCERT, ई पाठशाला और दीक्षा, और यहाँ से आप पुस्तकें अपनी कक्षा की, अपने विषय की प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।